नमस्ते आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत हैं ये ब्लाउज का पीछी का भाग हैं जिसकी कटिंग पहले के वीडियो में मैं बता चुकी हूँ और अब इसको मैं सील कर दिखाऊंगी ये देखिए ऐसे हैं इसको पहले हमको बांधना है ये परला ये लेना है और ये सीधे का भाग ये सीधा रहेगा इसी पर से हमको सिलाई लगाना है और फिर इसको पलटना है अब इसको पलटेंगे इस तरह इस तरह पलट कर इस पर सिलाई करेंगे इसको कोना है इसको निकालना जरूरी होता है देखिए ये पूरा सिला गया है एक तरफ का ये दोनों तरफ का बांध दिये हैं गले का अब ये ये जो खूला भाग है इसको हम सिलाई करके बंद कर देते हैं इसे सिलाई लगा देते हैं ताकि बाहर निकले ला इस तरह देखिए ये हो गया है इसी तरह दूसरा भाग भी सिल लेते हैं देखिए ये पूरा हो गया है यहां से इससे पूरा बांध दिये हैं अब यहां पर गले का डिजाइंग बनाएंगे इसके लिए ये पहले से कटिक करके रखेते हैं कि अब इसको हम काट लेंगे ये थोड़ा अधी दूर से काट रहे है थोड़ा ताकि जो है कि सिलने में सही आए अब इसको सील लेंगे देखिए ये सील गया है इसको हम चाट लेते हैं यहां पर कट कर लगाना है यहां पर कट कर दी है इस तरह अब इस तरह चारो तरफ इस तरह कर लेंगे देखिए यह कटिंग हो गया इधर इस तरह तरह यह अच्छे से घुम जाएगा अब खोलेंगे तो अब अच्छा आएगा है ठीक है ना देखिए इस तरह कि अब यहां पर पूरा शेफ अच्छे से आ गया है इसको भी ऐसे करके अब इस पर सिलाई कर लेंगे तेकि अब यहां से किनारे एकदम सिलाई कर लेंगे तक कि सेफ इसका अच्छे से आ जाए कोना को दवाते हुए बनाना है अब यहां पर लेस इसको इस तरह लेस को लगाएंगे लिखी हो गया है अब इस पर सिलाई और चलाएंगे यह पूरा इस तरह हो गया पीछे पल्ले में रखकर सेट कर देंगे अब इसको यहां पर लगाएंगे लगा कर सिलाई करेंगे यहां से पहले लेस लगा ले रहें लेकिया इस तरह दिजाइन बनाएंगे और सिलकर पुरा कंप्रेट बस डोड़ी लगाना अब इस तरह इसपर अबकर हमसी टेलाई बाएंगे करेंगे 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 इस तरह है कि यह हो गया पुरा प्लाव पिछे बार प्लाव पिछे बार देखें यह दोटों सीले हैं यह यहां बीच में लगाएंगे इस तरह फिर इस में से डोरी जाएगा इस तरह यह बना दिये हैं यह कि देखने में अच्छा लग रहा है इस धागा जो है उसको निकाल दे रहा है पिछे के बिलावज का परला तयार हो गया है लिखे वेने लेस भी लगा लिया डोरी भी बन गया यह जूमर भी लगा दिया है कपड़े का ही बना कर अब यह डिजाइन आपको कैसा लगा आप लोग कमेंट बाक्स में लिखिएगा और शेयर करिएगा और लाइक करिएगा धन्यवाद बन्यवाद